मुजफर पुर के सदर थाना छेतर के खबड़ा मंदर के निकट एनेच 28 से गुज़र रही एक लगजरी कार में अचानक आग लग गई और देखते ही देखते पूरी कार जलकर राख हो गई कार में आग लगते ही कार में बैठी महिला डॉक्टर और उसके ड्राइवर जल्दी से बाहर निकल गई जिससे उनकी जान बच गई दरसल मुजफरपुर के होमी भाबा कैंसर अस्पताल में कार रेत डॉक्टर अवंतिका राइ ड्यूटी के बाद अपने घर गन्नी पूर लोट रही थी तभी खबड़ा मंदर के पास ड्राइवर ने उन्हें बताया की कार में आग लग गई है जिसके बाद आनन फानन में दोनों उत्रे देखते ही देखते कार जलने लगी इस्थानिय लोगों ने अगनी शमन और पुलिस को सूशना दी अगनी शमन की टीम ने कड़ी 45 मिनट के मशकत के बाद आग पर काबू पाया आग के रूप क्या था भेंकर था पुरा अदम लहास ले रहा था साब अधर करके आग क्या नाम हुआ मिलराम सिंग इस पोस्ते है अगनी शिवा में है इस और बुचानी जाने में में चाहर पड़ी कोड़ी बेटी हुए तक कितने लोग चाहर कितने लोग तो सब्सक्राइब काम और ड्राइवर अचा अगलों कैसे पताचला आपड नोग होगों पता ने बहुते गा जाईए आपके-स पर फुचले गया रूपके भी आग पुझा रहते हैं लेकिन पुझी नहीं तो अभी वह घर से दूसरी गारी लाने गाए तुछ पता नहीं चल पाया कैसे लगी गारी में आगा पता नहीं कैसे लगते हैं क्या नाम वह में आपको दॉक्टर मतिकारोड कहां से आरे इस मिन दी कैंसर पाच बज़े सिफ खतम हुआ था फिर आ रहे हैं कहां पर लगी गारी में आग निकले तो रोट पड़ी गारी जगर लगे उच्छ और इसमें आग पहले सही लगे उच्छ गारी में वह उतर करके और हां के समने हारे ओपिस लेटे हुए ज्यांग पचा करके इस ओपिस लेटे हुए तक रहने बाले हैं वो लो गनि पूर्फप या नाम वह उंका इनके गारी मारे देए अभी आपको नहीं पता है वह तो मैडम यह को आपका क्या नाम वह अबहा है अबहा क अबहा को झाल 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 झाल